मकर संक्रांति के अवसर पर एक चीज़ है जो पूरे देश में फेमस है और वह है तिल और तिल का लड्डू। लोग इस दिन बहुत ही श्रद्धा और भक्ति भाव से til ke laddu बनाते हैं और सूर्य देव सहित भगवान विष्णु और कुल देवी देवता को इसे भेंट करते हैं। लेकिन क्या आपने सोचा है आखिर मकर संक्रांति पर til ke laddu बनाने की परंपरा क्यों है? मकर संक्रांति पर तिल और गुड़ के लड्डू खाने की परंपरा चली आ रही है। वैसे व्यवहारिक रूप से देखा जाए तो मकर संक्रांति का आगमन शीत ऋतु में होता है। तिल और गुड़ की तासीर गर्म होती है, इसलिए इस पर्व में तिल और गुड़ खाने की परंपरा है, जिससे शरीर में गर्माहट आती है। ज्योतिषीय दृष्टि से तिल और गुड़ से बना लड्डू बहुत ही लाभकारी होता है। दरअसल तिल जो है वह शनि से संबंधित वस्तु है और गुड़ सूर्य देव से संबंधित। तिल और गुड़ का मिलन शनि और सूर्य के मिलन का प्रतीक है, इसलिए इन दोनों को भेंट करने से सूर्य देव प्रसन्न होते हैं और til ke laddu खाने से शरीर में शनि और सूर्य का संतुलन बना रहता है। तो ये परंपरा चली आ रही है। अब ये तिल और गुड़ का लड्डू बनाने की जो विधि है बहुत ही सिंपल है, जो हर कोई बना सकता है। सबसे पहले आप तिल को एक कढ़ाई में मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छे से पका लें, इसे रोस्ट कर लें। धीरे धीरे इसको चलाते रहें, तेज़ आंच में इसको ना करें, नहीं तो तिल हमारा जल जाएगा। जैसे ही चटकने की आवाज़ आए, इसका मतलब है तिल हमारा अच्छे से रोस्ट हो चुका है। इसकी खुशबू पूरे घर में फैल जाती है जब हम तिल को इस प्रकार से सेकते हैं। शरीर में खून की मात्रा को सही बनाए रखने में तिल बहुत मददगार है। बाल और त्वचा को मजबूत और सेहतमंद रखने के लिए रोज़ाना तिल का सेवन बहुत ही लाभकारी माना जाता है। तिल में मौजूद प्रोटीन पूरे शरीर को भरपूर ताकत और एनर्जी से भर देता है। इसमें मेटाबॉलिज्म भी अच्छी तरह काम करता है। साथ में अब आप गुड़ ले लीजिए कढ़ाई में। तिल हमारा अच्छे से भुन चुका था तो उसी कढ़ाई में हमने गुड़ को ले लिया है। मिठास अपने अनुसार आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ी सी मात्रा में पानी डाल के आप अच्छे से इसकी चाशनी बना लें जब तक ये हमारी कढ़ाई को न छोड़ने लगे। गुड़ भी बहुत ज़्यादा लाभकारी है। आँखों की रोशनी से संबंधित समस्याओं के लिए तिल गुड़ खाना बहुत ही लाभकारी होता है। ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करता है, स्टेमिना बढ़ाता है, हड्डियों को मजबूत रखता है, दिमाग को स्वस्थ रखता है। हमारे देश में गुड़ को प्राकृतिक मिठाई के रूप में पहचान मिली हुई है। गुड़ न सिर्फ स्वाद में अच्छा होता है बल्कि ये हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। सर्दियों में गुड़ खाने से जुकाम और कफ की समस्या नहीं होती है। साथ ही गुड़ खाने से शरीर में रोगों से लड़ने की क्षमता होती है। प्रतिदिन खाना खाने के बाद गुड़ का एक टुकड़ा हमारे पाचन तंत्र के लिए बहुत ही बढ़िया होता है और यह हमारे बढ़ते वजन को नियंत्रित करने के लिए बहुत ही सहयोगी है।
अब हमारी चाशनी अच्छे से तैयार हो चुकी है, उसमें हमने मिक्स कर दिया है अपना भुना हुआ तिल। अब दोनों को आप मिक्स कर दें। तो आज यहाँ हम बनाएंगे थोड़ी सी बर्फ़ी और थोड़े से लड्डू। जो नई नई कुकिंग कर रहे हैं, जिनसे लड्डू नहीं बनता है, उनके लिए भी आज मैंने बहुत ही इजी तरीके से बताया है, जिससे कि वो आराम से ये बना के इसके पूरे फ़ायदे ले सकें। जब भी आप गुड़ लें तो गुड़ को पहले टेस्ट कर लें, क्योंकि मिलावटी गुड़ भी बहुत आता है जो हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद नहीं होता है। अगर गुड़ का स्वाद थोड़ा नमकीन या कड़वा लगता है तो समझ जाएं कि गुड़ शुद्ध नहीं है। असली गुड़ शुद्ध स्वाद में मीठा लगता है और पहचान यही है कि रंग में यह डार्क ब्राउन दिखता है। गुड़ को लाइट ब्राउन करने के लिए, इसे साफ़ करने के लिए कई तरह के केमिकल मिलाए जाते हैं। अब इसको आप एक थाली में पहले चिकनाई लगा लें, उसके बाद इस हम इस वाले पूरे पेस्ट को एक थाली में फैला लेंगे और इसको आप इसी प्रकार से रहने दें। आधा घंटे के बाद चक्कू से काट के मनपसंद आकार की आप बर्फ़ी बना सकते हैं। और इसका आप लड्डू बनाना चाहें तो इसी भाग में हाथ में थोड़ा सा घी लेकर आप लड्डू का शेप कर सकते हैं। तो गुड़ सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। सर्दियों में गुड़ की चाय पीने से कई बीमारियों का खतरा कम होता है। अगर आप वेट लॉस मिशन पर हैं तो आपको चीनी की जगह गुड़ का इस्तेमाल करना चाहिए। गुड़ से न केवल चाय बनती है बल्कि कई मीठी डिशेज़ बनाने में भी गुड़ का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस प्रकार गुड़ को लेते समय आप पहचान ज़रूर करें, नहीं तो आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। और ये हमारा बन गया है लड्डू। हमने यहाँ पे पाँच से छः लड्डू बनाए हैं, बाकी मैंने थाली में ही इसी प्रकार से छोड़ दिया है। आप चाहें तो इसकी बर्फ़ी बनाएं या फिर पूरे लड्डू बना लें। और जब ये बन गया है, सबसे पहले आप अपने इष्ट देवी देवता जहाँ पूजा करते हैं भगवान को भोग लगा लें। उसके बाद में इसमें सारी एनर्जी आ जाएगी परमात्मा की। उसके बाद सभी को एक एक लड्डू का प्रसाद दे दें। तो ये बन गया हमारा मकर संक्रांति पर स्पेशल तिल और गुड़ का लड्डू। और तिल और गुड़ के जो फ़ायदे हैं मैंने आप सभी से अभी शेयर किए हैं। और वीडियो अच्छी लगती हो शेयर करें और ये लड्डू को आप इंजॉय करें। नकली गुड़ को मीठा करने के लिए इसमें शुगर क्रिस्टल की मिलावट की जाती है। इसकी पहचान करने के लिए आप गुड़ को पानी में घोलें। अगर वह तैरता रहता है तो असली गुड़ है और पानी में नीचे बैठ जाता है, यानी इसमें कई प्रकार की मिलावट की हुई है। तो इसलिए गुड़ को आप लेते समय खास ध्यान रखें। और तिल के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं, आप इसको ठंड के समय में इस्तेमाल ज़रूर करें।